हेलो स्टूडेंट्स, लास्ट वीडियो में हमने एक्सरसाइज 2.2 के क्वेश्चन नंबर 13 तक कंप्लीट कर लिया था। आज हम देखेंगे एक्सरसाइज 2.2 का क्वेश्चन नंबर 14। क्वेश्चन नंबर 14 है हमारा, Lakshmi is a cashier in bank, she has currency note of denominations rupees 100, rupees 50 and rupees 10 respectively. The ratio of number of these notes is 2 ratio 3 ratio 5. The total cash with Lakshmi is rupees 4 lakh. How many notes of each denominations does she have? ये कह रहा है कि लक्ष्मी है जो बैंक के अंदर कैशियर है और उसके पास सौ रुपये, फिफ्टी रुपीज़ और टेन रुपीज़ के मूल्य के जो रुपए हैं, ये नोट है उसके पास। ये नोट कैसे है, इसने बताया कि ये तीनों के तीनों note two ratio three ratio five ratio के अंदर है। The total cash with Lakshmi is rupees four lakh. इन सबको मिला के क्या हो रहा है, लक्ष्मी के पास फोर लाख रुपीज हो रहे हैं। तो ये पूछा how many notes of denominations does she have. ये बोल रहा है कि प्रत्येक मूल्य का जो नोट है, जैसे सौ रुपये का है, दस रुपये का है, पचास रुपये का है, ये कितने कितने नोट होंगे, ये आपको नोट्स आपको फाइंड करके बताने हैं। सबसे पहले हम लिख देंगे let number of note rupees hundred, rupees fifty and rupees ten note be two x, three x, five x respectively. हम क्या करते हैं, जब भी ये रेशियो में दिया होता है तो हम यही मान लेते हैं इनको टू एक्स, थ्री एक्स और फाइव एक्स मान के इनको टोटल नंबर लेट कर लेते हैं, एज्यूम कर लेते हैं इसको। फिर क्या करेंगे, अब इसके पास कितना पैसा है, टोटल अमाउंट है इसके पास फोर लाख रुपीज़। अब देखिए, अगर हमने माना है कि टू एक्स अगर इसके पास हंड्रेड रुपीज़ के नोट है तो टोटल पैसे कितने होंगे, तो टू एक्स को हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे प्लस, अब क्या बोला इसने कि three x fifty rupees note है, मतलब कि थ्री एक्स इसकी क्वांटिटी है फिफ्टी रुपीज़ के नोट की, तो टोटल मिला के कितने हो जाएंगे, तो फिफ्टी को क्या करेंगे थ्री एक्स से मल्टीप्लाई। उसके बाद क्या होगा, टेन, टेन, टेन रुपीज़ के नोट है वो कितने, फाइव एक्स है, तो टेन इंटू फाइव एक्स तो हो जाएगा two hundred x plus one fifty x plus fifty x. Total मिला के कितना हो रहा है इनका, टोटल मिला के हो जाएगा फोर हंड्रेड एक्स और इक्वल में कितना होगा, ये सब टोटल मिला के फोर लैक्स हो जाएगा। ये फोर हंड्रेड मल्टीप्लाई में इधर आया तो क्या हो जाएगा डिवाइड। जब हम फोर लैक्स को फोर हंड्रेड से डिवाइड करेंगे तो आंसर आएगा आ, हमारा थाउजेंड, यानी एक्स की वैल्यू कितनी आई थाउजेंड। तो number of note of rupees hundred, hundred rupees के नोट कितने होंगे, two into hundred thousand, two thousand. Fifty rupees के नोट कितने होंगे, three into thousand. Three into thousand क्यों किया, क्योंकि हमने नोट किया, एज्यूम किया था थ्री एक्स, तो एक्स की वैल्यू रखी है यहाँ पे, तो three into thousand three thousand. और क्योंकि टेन रुपीज़ के कितने नोट एज्यूम कर लिए थे फाइव एक्स, फाइव एक्स के लिए तो कितना होगा फाइव इंटू थाउजेंड, तो हो जाएगा फाइव थाउजेंड। फिर लिखेंगे question number 15, I have the total of rupees three hundred in coins of denominations rupees 1, rupees 2 and rupees 5. The number of 2 rupees coin is 3 times the number of rupees 5 coins. The total number of coins is 60. How many coins of each denominations are with me? ये कह रहा है कि मेरे पास जो है तीन सौ रुपये के कॉइन्स है। कौन कौन से? एक रुपये का है, टू रुपीज़ का और फाइव रुपीज़ का कॉइन है। ये बोल रहा है जो टू रुपीज़ का कॉइन है वो फाइव का कितने टाइम से? थ्री टाइम्स है। तो हमको सबसे पहले ये ध्यान रखोगा कि रेशियो कैसे बनेगा। तो हम रेशियो भी बना देते हैं इसका। तो लिख देंगे let the number of rupees five coin be x. इसको क्या मान लेंगे हम? एक्स मान लेंगे number of five rupees coin को एक्स। तो टू रुपीज़ का क्या बोला इसने? फाइव रुपीज़ का थ्री टाइम्स है। तो फाइव का कितना था? एक्स था, तो इसका थ्री टाइम कर लो, कितना हो जाएगा? थ्री एक्स हो जाएगा। उसके बाद हमारे पास टोटल नंबर ऑफ कॉइन कितने थे? वन सिक्सटी। तो अब हमें क्या निकालना है? वन रुपीज़ का। तो क्या करेंगे? टोटल वन सिक्सटी कॉइन है, इनमें से इन दोनों को प्लस करके माइनस कर देंगे। देखिए number of rupees one coin, तो क्या होगा? वन सिक्सटी टोटल कॉइन थे, उसमें से क्या करना है हमको फाइव रुपीज़ कॉइन और टू रुपीज़ कॉइन को ऐड करके माइनस करना है। तो ब्रैकेट के अंदर इन दोनों को ऐड कर लेंगे और माइनस कर लेंगे, तो कितना आ जाएगा ये? ये होगा x plus three x four x, क्योंकि बाहर माइनस है तो यहाँ लिख देंगे माइनस। तो टोटल अमाउंट हमारे पास कितना है? थ्री हंड्रेड रुपीज़ का है। तो क्या करना है अब, अब क्योंकि हमें ये देखना है कि जो फाइव रुपीज़ के कॉइन है वो कितने एक्स है, तो फाइव रुपीज़ के टोटल कितने पैसे हो जाएंगे। तो आप क्या करोगे, इसको मल्टीप्लाई कर दोगे तो हमें पता चल जाएगा फाइव फाइव रुपीज़ के जो भी हमारे पास कॉइन्स है तो उनकी टोटल वैल्यू कितनी हो जाएगी। सेम ऐसे ही अगर टू रुपीज़ कॉइन के कितने हैं, थ्री एक्स है, तो क्या करेंगे हमको उसको टू से मल्टीप्लाई कर देंगे और वन रुपीज़ के कॉइन कितने हैं, one sixty minus four x, तो हम वन से इसको मल्टीप्लाई कर देंगे, इक्वल में हमारा क्या आएगा थ्री हंड्रेड। उसके बाद क्या होगा, तो five into x five x, two into three x six x, one into sixty तो sixty, one into minus four तो माइनस फोर। देखिए ब्रैकेट के बाद जो डिजिट होती है उसका अंदर वाले दोनों से मल्टीप्लाई होगा, तो यहाँ पे प्लस माइनस क्या हो जाएगा, minus equal to three hundred. अब देखिए फाइव एक्स और सिक्स एक्स वन सिक्सटी और माइनस फोर एक्स है, तो इस सिक्स एक्स में से हम फोर एक्स माइनस कर दें, कितना बचेगा हमारे पास, टू एक्स रह जाएगा। तो हम क्या करेंगे, five x plus two x plus one sixty equal to लिखेंगे थ्री हंड्रेड, तो कितना होता है seven x, seven x equal to हो जाएगा three hundred minus one sixty, तो सेवन एक्स इक्वल टू होगा वन फोर्टी, तो एक्स इक्वल हो जाएगा one forty upon seven, x equal हो जाएगा हमारा ट्वेंटी। अब हमें क्या निकालना है, हमको पूरी वैल्यू निकालनी कि फाइव रुपीज़ कॉइन की टोटल वैल्यू कितनी है। तो क्या करेंगे हम फाइव रुपीज़ को हम इस ट्वेंटी से मल्टीप्लाई कर देंगे। The number of rupees of coin, क्योंकि फाइव रुपीज़ के कितने नंबर माने थे हमने, कितने कॉइन से, एक्स ही माना था, और एक्स की वैल्यू कितनी आ गई, ट्वेंटी आ गई है। तो फाइव रुपीज़ कॉइन तो हमारे पास कितने होंगे, ट्वेंटी कॉइन्स हो जाएँगे। फिर हमें निकाला number of two rupees coin, तो टू रुपीज़ कॉइन को हमने क्या माना था, ये एज्यूम कर लिया था थ्री एक्स, यानी थ्री से आपको ट्वेंटी को मल्टीप्लाई करना आ जाएगा सिक्सटी। उसके बाद लास्ट माना हमने number of rupees coin one, तो क्या इसको एज्यूम किया था one sixty minus four x, तो one sixty minus four into x, x की वैल्यू कितनी है ट्वेंटी, तो मल्टीप्लाई कर देंगे फोर इंटू ट्वेंटी कितना होगा एट्टी, तो one sixty minus eighty equal to हो जाएगा हमारा रुपीज़ एट्टी। इस टाइप से हमारा ये आंसर होगा। अब इसका जो लास्ट क्वेश्चन बचा है, ये लास्ट क्वेश्चन भी देख लेते हैं हम। तो लिखा है the organiser of an essay competitions decide that a winner in the competition get a prize of rupees hundred and a participants who does not win get the rupees 25. The total prize money distributed is rupees 3000. Find the number of winner if the total number of participant is 63. ये कह रहा है कि एक ऑर्गेनाइजर है जो एक ऐसे कंपटीशन को वहाँ पे ऑर्गेनाइज करवा रहा है, तो ये कह रहा है कि अगर कोई विनर है तो विनर को ये हंड्रेड रुपीज़ का प्राइस देगा, और अगर कोई विनर नहीं है, उसने सिर्फ पार्टिसिपेट नहीं किया है, तो वो उसको ट्वेंटी फाइव रुपीज़ देगा। तो ये कह रहा है ऐसे करके उसने टोटल मिला के थ्री थाउजेंड रुपीज़ दे दिए है। और कह रहा है कि जो टोटल जो पार्टिसिपेंट थे वो विनर मिला के और जो विनर नहीं थे उन दोनों को मिला के कितने थे इसके पास सिक्सटी थ्री पार्टिसिपेंट थे। तो ये पूछा कि आपको विनर्स के नंबर्स फाइंड करना है, कितने विनर थे। तो हम सबसे पहले लिख देंगे let the number of winner be x. हम मान लेते हैं कि कितने विनर थे, एक्स विनर थे। Therefore the number of participant who did not win the win will be, वो पार्टिसिपेंट जिसने कुछ नहीं, जो विनर नहीं थे वो कितने हो जाएँगे, तो 63 में से हम क्या करेंगे एक्स को माइनस कर देंगे, तो टोटल प्राइस हमारा क्या आएगा थ्री थाउजेंड रुपीज ने बताया कि टोटल मिला के थ्री थाउजेंड रुपीज दिए। तो अब क्या करना है, जो विनर है उनको तो किससे मल्टीप्लाई करेंगे हंड्रेड से। हंड्रेड से क्यों मल्टीप्लाई करेंगे, क्योंकि इनको एक विनर को इसने क्या दिया है हंड्रेड रुपीज दिया है, और जो पार्टिसिपेंट है जिसने जो विनर नहीं है उनको कितने रुपए दे रहे हैं ट्वेंटी फाइव, तो ट्वेंटी फाइव को क्या करेंगे सिक्सटी थ्री माइनस एक्स कर देंगे, इक्वल आएगा थ्री थाउजेंड। तो hundred into x hundred x, twenty five into sixty three fifteen seventy five हो जाएगा, twenty five into x minus twenty five equal to three zero zero zero. अब क्या होगा hundred x minus twenty five x कितना होता है seventy five x plus one five seven five equal to कितना होता है थ्री थाउजेंड। और यहाँ से अब क्या होगा, ये जो प्लस का था इधर आया हो जाएगा माइनस, यहाँ क्या रह जाएगा सेवेंटी फाइव एक्स, तो थ्री थाउजेंड माइनस इसको लेस कर दो कितना होता है one thousand four hundred twenty five. तो यहाँ से एक्स इक्वल टू होगा one thousand four hundred twenty five upon seventy five. तो हमारा जो आंसर होगा एक्स की वैल्यू आ जाएगी नाइनटीन। एक्स की वैल्यू क्या आएगी हमारी? नाइनटीन। नाइनटीन का मतलब है हमारे पास टोटल नंबर ऑफ विनर कितने हैं? नाइनटीन विनर हैं।